तो स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। तो जैसा कि आप देखें कि अब तक हमने किया एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर 12 अपनी पिछली वीडियोस में। अब हम देखने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 13 से आगे, जो कि कह रहा है कि देखो शो करना है कि जो रिलेशन है ना, एक पॉलीगन का सेट है, ठीक है, और वो इक्विवेलेंस रिलेशन है। क्या है? इक्विवेलेंस रिलेशन है। ओके, यानी कि रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव। बहुत ही सिंपल, पहले इतना ही पार्ट करेंगे, उसके बाद हम देखेंगे आगे। ओके, तो भाई देखो सेट क्या है, रिलेशन क्या है, तो डिफाइन है आर इक्वल टू, ये देखो दैट इज पहले रिलेशन लिख लो P1 और P2, और कह रहा है कि P1 और P2 जो है सेम नंबर ऑफ साइड, क्या है, P1 and P2 have same number of sides. Okay, same number of sides, ये रिलेशन है। तो चलिए सबसे पहले हम चेकआउट करते हैं भाई रिफ्लेक्सिव के लिए। ओके, रिफ्लेक्सिव में क्या होता है बच्चे, खुद का खुद से रिलेशन। ओके, तो मैं कह रहा हूं कि भाई इक्विवेलेंस है ना, तो हमने मान लिया कि रिफ्लेक्सिव होगा ही होगा, तो आर इज रिफ्लेक्सिव। रीजन क्या है, तो भाई रीजन यही है कि खुद का खुद से, यानी कि हम लिखेंगे P1 और P1 बिलोंग करेगा इस रिलेशन आर से, यानी कि खुद का खुद से रिलेशन है। इसका मतलब हुआ, क्या मतलब हुआ, as P1 and P, P1, ठीक है, has same number of side, has same number of sides, यानी कि P1 और P1 का सेम नंबर ऑफ साइड होगा, क्योंकि भाई एक ही है ना दोनों, with itself, with itself, because दोनों एक ही है, P1 और P1 एक ही है, और दोनों में भाई अगर P1 यहीं पे बनाया मैंने एक ट्रायंगल, और सेम यही ट्रायंगल यहाँ बना रहा हूँ, इसके 3 4 5 साइड है, इसका भी 3 4 5 साइड है, तो दोनों सेम होगा ना। तो वही कह रहा हूँ कि P1 और P M, P1 में क्या होगा, सेम नंबर ऑफ साइड्स होंगे, दैट्स वाई वो रिफ्लेक्सिव होगा, खुद का खुद से रिलेशन है। चलो अब हम सिमेट्रिक के लिए चेक करते हैं बच्चे। सिमेट्रिक के केस में क्या होगा, तो हम लेट करते हैं कि भाई P1 और P2 इस रिलेशन आर से बिलोंग करेगा, P1 और P2 इस रिलेशन आर से बिलोंग करेगा, ठीक है। क्या मतलब हुआ इसका, तो this implies P1 and P2 have same number of sides, same number of sides. इसका यही मतलब हुआ कि दोनों में नंबर ऑफ साइड्स क्या है, सेम है, क्वेश्चन ने बोला है। ओके, तो भाई अगर मैं कह रहा हूं कि इस ट्रायंगल के जो साइड्स हैं वो इसके इक्वल है, तो क्या ये नहीं कह सकता कि इस ट्रायंगल का इसके इक्वल है? तो भाई इसी का मतलब यही हुआ ना कि इसका भी इसके इक्वल है। मैंने कहा राम और सीता दोस्त है, तो इसका मतलब सीता और राम भी तो दोस्त है। तो सेम वही केस कि भाई P two and P one have same number of sides, इसका यही मतलब हुआ सेम नंबर ऑफ साइड्स। तो अगर ऐसा है तो दिस इंप्लाइज पी टू और पी वन वो भी आर से बिलोंग करेगा। जो रिलेशन पी वन का पी टू से है वही पी टू का पी वन से भी रिलेशन हो गया, ये भी आर से बिलोंग करेगा। और अगर ये भी आर से बिलोंग करेगा इसका मतलब है कि आर जो है वो कैसा हो गया, सीमेट्रिक। आर जो हो गया वो कैसा हो गया, सीमेट्रिक रिलेशन। आई होप यहाँ तक कोई डाउट नहीं है। चलिए अब हम चेक करते हैं कि भाई ये रिलेशन ट्रांजिटिव है या नहीं है, ट्रांजिटिव है या नहीं है। तो इसके लिए क्या करोगे, सबसे पहले आप करोगे कि भाई लेट करो कि P one comma P two का आर से रिलेशन है, और इसका मतलब क्या है कि P one and P two have same number of sides. Okay, same way में अब करो कि भाई हमने माना कि P two and P three, P two and P three भी आर से बिलोंग करेगा। ये भी हमने लेट किया कि भाई P one P two belong कर रहा है और P two P three belong कर रहा है। तो इसका क्या मतलब हुआ, क्वेश्चन क्या कह रहा था, रिलेशन क्वेश्चन कह रहा था कि पी वन पी टू है तो इस हिसाब से है कि दोनों का आपस में रिलेशन है। तो in the same way P two P three है, means P two and P three have same number of sides, same number of sides, तभी तो दोनों का रिलेशन है, तभी ये आर से बिलोंग कर रहा है। और ऐसा है अगर कि मैंने कहा पी वन इक्वल था पी टू के साइड के, पी टू इक्वल था बच्चे पी थ्री के साइड्स के, इसका मतलब ये दोनों भी आपस में इक्वल होंगे। ठीक है, तो भाई यहाँ से क्या पता चलता है कि this implies P one and P three also having same number of sides. और अगर ऐसा है तो पी वन और पी थ्री का रिलेशन हो गया, पी वन और पी थ्री का रिलेशन हो गया, आर से बिलोंग कर रहा है। और ऐसा हो गया तो इसका मतलब है कि भाई आर जो है वो ट्रांजिटिव भी है। कैसा है, आर जो है ट्रांजिटिव भी है। और अगर ट्रांजिटिव है, सिमेट्रिक है और रिफ्लेक्सिव है, तीनों का तीनों है ना, और अगर ऐसा है तो हम कहेंगे कि आर इज इक्विवेलेंस रिलेशन। आर कैसा रिलेशन है? इक्विवेलेंस रिलेशन है। आई होप कोई डाउट नहीं होगा यहाँ तक। चलिए आगे चलते हैं। देखिए अगर आर इक्विवेलेंस हो गया तो अगला पार्ट कह रहा है कि what is the set of all element in A. कह रहे कि कोई सेट ए है उसमें क्या एलिमेंट होगा जब right angle triangle T with side, अगर राइट एंगल ट्रायंगल टी है जिसके साइड है थ्री फोर फाइव तो उसका ए से कैसा रिलेशन होगा ये आपको बताना है, क्योंकि ए क्या है? सेट ऑफ पॉलीगन है। ओके, सेट ऑफ पॉलीगन है तो उसका क्या रिलेशन हो सकता है ये आपको बताने हैं। तो चलिए देखिए भाई, देखो क्वेश्चन कह रहा है बच्चे कि ये क्या है, क्वेश्चन कह रहा है कि ये राइट एंगल ट्रायंगल है। तो राइट एंगल ट्रायंगल किस फैमिली से बिलोंग करता है, किस फैमिली से बिलोंग करता है भाई? एक ट्रायंगल होगा ना, ट्रायंगल में ही राइट एंगल होता है, आइसोसेल्स ट्रायंगल होता है, ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल होता है, यानी कि हर एक एंगल ट्रायंगल जो होता है वो सिंपल एक ट्रायंगल की फैमिली से बिलोंग करता है। पॉलीगन क्या है? एक simple close figure, close figure, और triangle is also a close figure. That means polygon जो सेट है वो किस चीज़ का सेट होगा? याद कीजिए क्लास इलेवेंथ का कॉन्सेप्ट, सेट चैप्टर का किस चीज़ का कॉन्सेप्ट होगा? तो भाई राइट ट्रायंगल बिलोंग करेगा एक ट्रायंगल की फैमिली को। तो लिखना कैसे है? लिखना ऐसे है आपको कि द एलिमेंट, क्वेश्चन से बिल्कुल, the element in A related, पूरा क्वेश्चन लिख दो, related to right angled triangle, right angle triangle T with side, with पूरा क्वेश्चन लिखना है बच्चे, with sides three four and five are those polygons, ऐसे पॉलीगन्स होंगे which have, which have three sides. Simple सी बात है बच्चे, क्योंकि थ्री फोर फाइव यहाँ पे तीन साइड है राइट एंगल ट्रायंगल में, तो पॉलीगन का जो साइड होगा, पॉलीगन क्लोज फिगर है, तो उस क्लोज फिगर कैसे क्लोज फिगर, तो जिसमें तीन साइड होगा। ओके, विच हैव थ्री साइड्स। इसका मतलब हो गया कि set of all elements in A related to triangle T, related to triangle T, ठीक है, और T is the set of all triangles, ठीक है। कह रहे कि सेट जो होगा ए वो क्या है, ट्रायंगल का सेट है और ये ऑल ट्रायंगल्स को बिलोंग करेगा। आई होप इतना क्लियर है।
देखिए क्वेश्चन नंबर 14 अब कह रहा है कि एल एक सेट है लाइन एक्स वाई का, ठीक है, एक्स वाई प्लेन पे एक, अ, सेट बिलोंग कर रहा है, और कह रहा है कि रिलेशन कैसा है कि भाई एल वन और एल टू जो है वो एक दूसरे का पैरेलल है, यानी कि क्वेश्चन कह रहा है कि एक रिलेशन दिया गया है L one L two lines का, करके L one is parallel to L two, इस तरह का यह रिलेशन है कुछ। ओके, तो भाई इसको आपको बताना है कि इक्विवेलेंस रिलेशन है। तो भाई इक्विवेलेंस है मतलब आर कैसा होगा, रिफ्लेक्सिव भी होगा, तो लिख दो पहले ही आर इज रिफ्लेक्सिव। क्यों है? तो रिफ्लेक्सिव में होता है खुद का खुद से रिलेशन। अब तक इतने सारे क्वेश्चंस हमने किए हैं खुद का खुद से रिलेशन, तो मतलब क्या है कि रिफ्लेक्सिव है, इसका मतलब है कि L one is parallel to itself, यानी कि वो खुद के पैरेलल होगा। इसका मतलब है कि एल वन और एल वन बिलोंग करेगा फैमिली आर से, तभी तो खुद का खुद से रिलेशन हुआ। ठीक है, अब चलो अगला केस लेते हैं सिमेट्रिक का। किसका लेते हैं? सिमेट्रिक। तो मैंने कहा कि भाई लेट एल वन और एल टू जो है आर से बिलोंग करेगा। तो इसका क्या मतलब है बच्चे? क्वेश्चन कह रहा है कि L one is parallel to L two, और बच्चे मैं कह रहा हूं कि एक लाइन दूसरे लाइन के पैरेलल है तो दूसरा लाइन भी तो इसके पैरेलल होगा। तो भाई ये भी कह सकते हैं कि L two is also parallel to L one, parallel और ये ई एल लगा देता हूँ, पैरेलल का ये मतलब है टू एल वन। और अगर ऐसा है तो मतलब एल टू और एल वन का भी आपस में वही रिलेशन होगा जो एल वन एल टू का था। जी हाँ होगा आपके हिसाब से। और अगर ये होगा तो हम कह सकते हैं कि आर कैसा रिलेशन है, R is symmetric, symmetric relation को फॉलो करता है। आई होप यहाँ तक आपको कोई डाउट नहीं होगा। चलिए रिफ्लेक्सिव हो गया, सिमेट्रिक हो गया। अब हम ले लेते हैं किसका केस, दैट इज ट्रांजिटिव। ओके, अब हम जो केस लेने जा रहे हैं वो है ट्रांजिटिव का। तो भाई हम इसमें लेट करेंगे कि एल वन एल टू का रिलेशन है जैसा क्वेश्चन में गिवन है। इसका मतलब है कि L one and L one is parallel to L two, ठीक है। और हम लेट करेंगे ऐसे, लेट एल टू और एल थ्री कोई लाइन है, ये आपस में पैरेलल है, ठीक है, यानी कि ये भी आर से बिलोंग करेंगे। Means L two and L three is parallel, या फिर ऐसे लिख दो L, L two is parallel to L three. जब ऐसा है कि भाई देखो ए लाइन इसके पैरेलल है, ये लाइन इसके पैरेलल है, तो हम कह सकते हैं कि देखो एल वन एल टू के इक्वल है, एल टू एल थ्री के इक्वल है, मीन्स ये दोनों भी आपस में इक्वल होंगे क्योंकि एक कॉमन पॉइंट है दोनों में। Means L one and L three also parallel. तो इसका मतलब हुआ कि एल वन और एल थ्री रिलेशन आर से बिलोंग करेंगे, यही मतलब हुआ। और अगर ये बिलोंग कर रहे हैं तो भाई आर जो होगा वो हो जाएगा ट्रांजिटिव। कैसा हो जाएगा? ट्रांजिटिव, यानी कि रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है, ट्रांजिटिव भी है। और अगर ऐसा है, तीनों चीज़ें हैं, इसका सीधा मतलब है कि आर कैसा रिलेशन हो गया, R is an equivalence relation. Okay, no doubt R कैसा हो गया, इक्विवेलेंस रिलेशन। उसके बाद जो इसका सेकंड पार्ट है, कह रहा है कि find the set of all line related to line y equal to two x plus four. ऐसे आपको हर एक लाइन बतानी है जो इस इक्वेशन को फॉलो करता होगा। तो चलिए देखते हैं कैसे होगा। तो भाई देखो क्वेश्चन के हिसाब से रिलेशन कैसा होना चाहिए, एक दूसरे के पैरेलल होना चाहिए। तो भाई कह रहा है कि ऐसे लाइन बताओ जो इस चीज़ को फॉलो करे। तो कौन सी लाइन फॉलो करेगा इस क्वेश्चन के हिसाब से जो बिल्कुल इसके पैरेलल होगा। तो पैरेलल कौन होगा, जिसकी इक्वेशन सेम होगी। तो क्या लिखोगे आप, समझ आ गया क्या कह रहा हूँ? पैरेलल कौन होगा, जिसकी इक्वेशन यही होगी, क्योंकि क्वेश्चन कह रहा है पैरेलल होनी चाहिए और पैरेलल है और इस लाइन के अकॉर्डिंग आपको देना है इक्वेशन। ओके, तो क्या लिखोगे, द सेट ऑफ, क्वेश्चन से बिल्कुल, set of all lines related to line y equal to 2x plus 4 is the set of lines, कैसे लाइन होंगे तो दैट आर, बताओ सोच रहे होगे, parallel, that are parallel to the line, parallel to the line y equal to two x plus four, यानी कि ये वही लाइन होंगे जो इसके पैरेलल होगा, वही सेट होगा। ओके ठीक है, तो भाई यहाँ से अगर पैरेलल है तो स्लोप निकल कर आता है। तो स्लोप क्या होता है अगर याद हो तो, तो स्लोप ऑफ लाइन, कौन सी लाइन, यही y equal to two x plus four, क्या होता है इज, देखो स्लोप का इक्वेशन ये होता था y equal to m x plus c, याद है, और m जो होता था वो होता था स्लोप, इक्वेशन ऑफ लाइन ये होती है और m जो होता है स्लोप। तो m की जगह कंपेयर करो क्या है बच्चे, टू ना, तो slope of line y equal to इतना इज टू, स्लोप आ गया, ठीक है। तो भाई कह रहा है कि कोई लाइन पैरेलल होती है उसका मतलब सेम स्लोप होना चाहिए। तो आप जानते हैं, you better know, it is known that, known that parallel lines, ठीक है, हैव सेम स्लोप। अब एक चीज देखो बच्चे, इस लाइन का स्लोप भी टू था, इस लाइन का जो, जो इसके पैरेलल आएगा तो सेम ही लाइन होगा, उसका स्लोप भी टू है, और दोनों का स्लोप सेम है, मतलब ये लाइन आपस में कैसी होगी, पैरेलल होगी। बेटर नो। तो क्या लिखोगे कि the line, the line parallel to given line is of the form, किस फॉर्म में होगा बच्चे, किस फॉर्म में होगा? तो जो पैरेलल होगी वो किस फॉर्म में होगा, is of the form y equal to two x plus c, क्योंकि सी कुछ भी हो सकता है ना, फाइव, फोर की जगह फाइव, सिक्स, सेवन कुछ भी हो जाए, लेकिन जो इस क्वेश्चन के हिसाब से होगा दैट इज द टू, क्योंकि पैरेलल तभी होगा जब उसका स्लोप बस सेम होना चाहिए। तो स्लोप यहाँ भी टू है और इस लाइन का भी टू है, और सी कुछ भी हो सकता है, सी कुछ भी हो सकता है। तो सी क्या होगा, तो where c equal to c belong to all real numbers, किसी भी रियल नंबर से बिलोंग करेगा। आई होप इतना क्लियर है, नो डाउट, ठीक है। तो आपको पता चल गया। तो आपसे पूछा है कि find the set of all line, तो आप लिख दो बस लास्ट में एक लाइन लिख दो कि set of, set of all line related to, related to given line is given by, is given by y equal to two x plus c, और वहाँ पे c बिलोंग करेगा रियल नंबर से या इस रिलेशन r से। आई होप इतना क्लियर है। बस यही करना था इसमें और कुछ भी नहीं कि भाई जो क्वेश्चन पूछा हमने लिख दिया कि कोई भी लाइन एक दूसरे के पैरेलल कब होती है, तो वो तभी पैरेलल होगी जब उसका क्या होगा, स्लोप सेम होगा। और हमने दिया कि इस लाइन के पैरेलल एक लाइन है जो इस फॉर्म में होगा, बस स्टेटमेंट ज़्यादा लंबी है बट समझ हो आ गया होगा, आई होप कुछ भी नहीं है ऐसा। तो यानी कि जो पैरेलल होगी वो कैसा सेट होगा, तो सेट होगा इस लाइन का जिसमें सी जो है रियल नंबर से बिलोंग करेगा। ओके, नो डाउट। चलते हैं आगे और अगले क्वेश्चन यानी कि क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन और क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन हम देखेंगे अपनी अगली वीडियो में। और अभी के लिए इतना ही। इसके अलावा आपको चाहिए ट्वेल्थ की पूरी की पूरी मैथ्स की सीरीज, तो आप हमसे इस नंबर पे कांटेक्ट करें और रियल कंसेप्ट ऐप डाउनलोड करें। डिस्क्रिप्शन में सब कुछ गिवन है। Thank you so much for watching this.